तो फ्रेंड्स आप सवीका फिर से एक बार मेरी डूप चैल में स्वागत है दोस्तों भारत के तत्कालिन परधानमंदरी नरेंदरदा मोदरदास मोदी ने अटल बिहारी बाजपेई के 95 जयनती के औसर पर भारत में दो बहुत बड़ी युजनाओं की सुरुवात करी है दोस्तों आज वीस वीडियो के माद्यम से मैं आपको बताने वाला हूँ कि उन दोनों जयनाए कौन कौन सी हैं तथा इससे आम जनता को क्या लाव होने वाला है तो दोस्तों इस वीडियो में लाज तक आप बने रहे हैं वहीं दोस्तों कि आपको पता है 25 दिसंबर को भारत के पूरु परधानमंतरी अटल भिहारी वाजपेई का जर्म हुआ था दोस्तों इनके जनन दिवस पर 25 दिसंबर 2019 को भारत के ततकालिन परधानमंतरी नहिंदर दामोदर दास मोदी ने भारत में दो योजनाओं की शुरुवात करी है जिसमें से पहली योजना है दोस्तों अटल भूजल योजना स्था दूसरी योजना है अटल टरनल योजना दोस्तों तो मैं दोस्तों आपको बारी बारी से दोनों योजनाओं के बारे में 20 जनकारी देने वाला हूँ तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं अटल भूजल योजना की दोस्तों अटल भूजल योजना वह योजना है जिसके तहत किंदर की सरकार गाओं में, सहर में, हर जगा घर घर में पानी पहुचाना चाहती है जैसे दोस्तों आपने बहुत दिन पहले सुना होगा कि उज्वला योजना की तहत नेंद दा मोदर दास मोदी ने सब को सिलिंडर मोहिया कराया था वैसे उज्वल योजना की तहत सारे घरों में विधुत की सप्लाई देना उनका अलच्छ था प्रथानमंतरी आवास योजना की तहत उन्होंने सब को घर देने का वादा किया था जो बहुत हद तक कारगर भी रही है अब दोस्तों जो प्रथानमंतरी की नई योजना है अटल भूजल योजना इसके ताथ दोस्तों वहर ग्रामीर चेत्रों में तासारी चेत्रों में पानी मोहिया कराना चाहते हैं वह भी सस्ते रेटों में अच्छे दामों में आपको पानी मोहिया कराये जाएगा दोस्तों इसके लिए 6,000 करोन रुपए आप अंडित कर दिये गए हैं जिसमें दोस्तों तीन हजार करोन रूपए विशु बैंक से दिया जाएगा तता तीन हजार करोन रूपए भारस सरकार अपने लग से देगी तो दोस्तों इस योजना से अभी ततकाल में छे राजियों को लाव होने वाला है जिसमें उत्तर परदेश है, मध्य परदेश है, महराष्ट है, राजस्तान है, हरियाना है, गुजरात है इसके पचासी सो गाउं में दोस्तों अभी ततकाल में योजना कायरत होगी सुराती दोर में दोस्तों तो आप छे राजियों में पचासी तो गाओं में दोस्तों यह जोजना है ततकाल खायरत होगी तो दोस्तों इस योजना का मुख खिलाच यह है कि हर गामिर को तता हर सारी छेत्रों में रहने वाले निवासियों को घर में पानी की सप्लाई दी जाए तता उचित रेट पर उनको पानी मुहिया कराया जा सके यह तो रही दोस्तों अटल भूजल योजना अब दोस्तों अब मैं आपको पता लेवाला हूँ अटल टर्नल योजना के बारे में दोस्तों अटल टर्नल योजना दोस्तों वैसे तो बहुत पुलानी योजना है जिसको पहले रोहतांग टर्नल के नाम से जाना जाता है इसकी सुबाद दोस्तों सन 2005 में हुई थी जिसको हम रोहतांग टरनल के नाम से अभी भी कारिश इसमें चल रहा है इसका दोस्तों आलमुस्त 80% तक काम कंप्लीट हो चुका है बट दोस्तों अभी इसमें उमीद है कि सितंबर या अक्टूबर 2020 तक इसका काम कंप्लिट हो जाएगा बट मोधी सरकार इसका नाम चेंज करके अब इसे अटल टरनल योजना करना चाहती है तो दोस्तों अब इस योजना को अठल टनल योजना के नाम से जाना जाएगा दोस्तों यदि आप किजी competition के त्यारी करते हैं तो आपके लिए एक बहुत अच्छा question भी है आप इसको note कर लीजिएगा तो इसकी दोस्तों खासियत अटल टनल योजना के में बता देता हूँ अटल टनल योजना दोस्तों भारत की नहीं पूरे विश्व की सबसे उची टनल योजना होगी दोस्तों यह सबसे उचाई पिर टनल खुदा जाएगा टरनल का मतलब दोस्तों एक सुरंग होता है, सुरंग के रूपे होता है तो दोस्तों यह एक 8.8 किलोमेटर यानि नेर अबाउट 9 किलोमेटर की यह सुरंग है जो धर्ती से 10,000 फिट के उचाई पर है दोस्तों तो दोस्तों यहाँ- Important बाते हैं कि यह भारत की सबसे ऊची टरनल भी होगी इसका नाम होगा अडल टरनल होजना दोस्तों तो कमेंट बाक्स में दोस्तों अपना रिप्लाई दीजिएगा मैं आपको तुरंध रिप्लाई करके उसका एंसर दूँगा दोस्तों तो आज के लिए बस इतना ही जहिंद वन्दे मात